नमस्कार साथियों, प्रश्नोत्तर श्रृंखला की कड़ी में आपके पसंदीदा चैनल Student Saathi पर एक बार फिर हम लोग उपस्थित हैं। जैसा कि हम लोग हमेशा प्रश्नों के साथ एक दूसरे से रूबरू होते रहे हैं, तो आइए इस कड़ी में एक बार फिर हम आपके सामने प्रश्नों के साथ उपस्थित हैं। इस कड़ी में हम लोग देखने की कोशिश करेंगे मधुबनी चित्रकला को। जैसा कि मैंने आपके पहले बताया है कि कला अनुभूति की चीज़ है, ये हमारी चेतना की चीज़ है, ठीक है। आपको मैंने ये आपको कला के बारे में मैंने दोस्तों कहा था, ये कल प्लस अच प्लस डाप धातु से मिलकर बना है, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है शोभा। आप इस शोभा को इसके अंतर्गत देखेंगे, आप अलंकरण की अलंकरण को देखेंगे, आप देखेंगे कि कैसे कला एक संवेदनाहीन व्यक्ति के अंदर संवेदना पैदा कर सकता है, ठीक है। आप ये देखने की कोशिश करेंगे कि कैसे ये जो चित्रकला है वो कैसे हमारी परंपरा को समेटे हुए है, जिसके अंदर सरसता भी है, धार्मिकता भी है और परंपरा भी है, ठीक है। और हमारे यहाँ जो कलाकार है, एक बड़ी विशेषता यह है कि हमारे यहाँ जो कलाकार है वो कला का निर्माण ही नहीं करता है, सृजन ही नहीं करता है, उसका विकास ही नहीं करता है, बल्कि कला को जीता है। आप madhubani painting के जरिए इस चीज़ को बखूबी समझेंगे, ठीक है। मैंने आपको ये भी दिखाने की कोशिश की थी कला की विशेषताएं भारतीय स्वरूप में। भारतीय स्वरूप में आपने देखा था धार्मिकता, हमारी कला का एक विशेष अंग है, विशेषता है धार्मिकता, पारंपरिकता, पारंपरिकता, ठीक है, अनामता, जिसमें कलाकारों ने अपनी आत्मा की शांति के लिए कला का सृजन किया है, कला का विकास किया है और उसको जिया है। इसमें है प्रतीकात्मकता, जहाँ देखेंगे कि प्रतीकों के जरिए उन लोगों ने जीवन के कितने गूढ़ रहस्यों को उकेरने की कोशिश की है, चाहे वो आपका आध्यात्मिक प्रसंग हो या फिर हमारा लौकिक प्रसंग हो, या भौतिक चीज़ें हो या अभौतिक चीज़ें हो, मूर्त रूप हो या फिर अमूर्त रूप हो, सबको प्रतीकात्मक प्रतीकों के जरिए उन्होंने कितने सूक्ष्म तरीके से बातें कह डाली है और सरसतापूर्ण तरीके से, ठीक है। तो आपके अंदर फिर इसके अंदर देखेंगे भावनात्मकता, भावनात्मकता, ठीक है, सरसता, ये हमारी कला परंपरा की प्रमुख विशेषताएं हैं। ये सारी विशेषताओं को आप ये जो विशेषताएं देख रहे हैं कला की, इन सारी विशेषताओं को आप इसके अंदर देख सकते हैं, इस madhubani painting के अंदर आप देख सकते हैं। ये जो मैंने विशेषताएं आपको दिखाने की कोशिश की दोस्तों, आप इस madhubani painting के अंदर देख सकते हैं कि कैसे एक संवेदनाहीन व्यक्ति के अंदर कला संवेदना पैदा कर सकता है, उसको प्राकृतिक, उसको आप इसको एक और रूप में देखने की कोशिश करें। हमारा ये जो प्रश्नोत्तर है वो पीडीएफ रूप में भी उपलब्ध है, जिसको आप हमारे चैनल पर लिंक उपलब्ध है उसके ज़रिए हासिल कर सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं प्रश्नोत्तर रूप में, ठीक है। तो ये जो मधुबनी चित्रकला है, मधुबनी चित्रकला एक्चुअली ये ये भी क्षेत्रीय स्तर पर विकसित एक बहुत ही सरसतापूर्ण चित्रकला शैली है, ठीक है, जिसमें ऐसा माना जाता है, जैसे कि मैंने आपको कहा था कि दो कला, जैसे कि मौर्य कला, हर कला के उद्भव के पीछे कुछ ना कुछ विशिष्ट कारण होता है, ठीक है। तो मौर्य कला और पाल कला जो बहुत हद तक बौद्ध धर्म से प्रभावित है, इसके बौद्ध धर्म से प्रभावित है, एक इस कला के सृजन में बहुत हद तक बौद्ध धर्म का हाथ था, जहाँ पे वहाँ विभिन्न रूपों में मैत्रेय को, तारा को, अवलोकितेश्वर को, ठीक है, दिखाने की, बोधिसत्व को, बुद्धा को दिखाने की कोशिश की गई है मूर्ति कला के रूप में। और हर जगह इसका प्रभाव है, बोधिसत्व का प्रभाव है, चाहे वो महाविहार हो, स्तंभ हो, या फिर आपका स्तूप हो, आप सब जगह बोधिसत्व को देखेंगे, ठीक है, मैत्रेय को देखेंगे, ठीक है। ये सब क्या है, बुद्ध के विभिन्न रूप हैं। किस रूप में? तो भावनात्मक स्तर पे, आध्यात्मिक स्तर पे, चाहे वो तारा हो, अवलोकितेश्वर हो, ये ये कहीं ना कहीं जीवन के विभिन्न रहस्यों को, आध्यात्मिक रहस्यों को उद्घाटित करने वाले ये विभिन्न बुद्ध के विभिन्न रूप हैं, ठीक है, देव रूप हैं। और उसी तरह आपने हमने देखा था जो पटना कलम है, पटना कलम है, उसके सृजन के पीछे, उद्भव के पीछे मुख्य हाथ किसका था? आपको मुगल वंश का विघटन, मुगल काल का विघटन, मुगल काल का, मुगल वंश का जो विघटन हुआ औरंगजेब के बाद केंद्रीय सत्ता जो कमजोर पड़ी तो क्षेत्रीय स्तर पे कलाओं का उद्भव होना शुरू हुआ। ठीक उसी तरह जो आपका मधुबनी चित्रकला है, ठीक उसी तरह इसके पीछे भी कोई न कोई उत्प्रेरक तो रहा होगा, हर कला के पीछे कुछ ना कुछ तो उत्प्रेरक रहा होगा। तो इसके पीछे जो उत्प्रेरक है वो ऐसा माना जाता है कि ऐसा माना जाता है कि राम सीता के विवाह के प्रसंग को ही कलाकारों ने, इस आध्यात्मिक प्रसंग को ही कलाकारों ने क्षेत्रीय स्तर पे, लोक कला के स्तर पे आ, इसको उभारने की कोशिश की है। इस आध्यात्मिक प्रसंग को लोक कला के स्तर पे उनको कलाकारों ने एक उभारने की कोशिश की है, ठीक है। तो इसके पीछे जो राम सीता विवाह को मान सकते हैं, राम सीता विवाह प्रसंग प्रेरक रहा है कलाकारों कलाकारों के द्वारा इस शैली के निर्माण के पीछे, ठीक है। तो हम इसकी विशेषताओं को तीन भागों में बांटकर इस प्रश्न को का अध्ययन कर सकते हैं। पहले देखते हैं ये क्या है, इसका उद्भव कहाँ पे होता है, ठीक है। दूसरी देखते हैं इसकी विशेषताएं और इनकी प्रासंगिकता, निष्कर्ष, ठीक है। चार भागों में बांट करके इस प्रश्न का हम लोग अध्ययन करेंगे। परिचय, तो जैसा कि मैंने कहा कि क्षेत्रीय स्तर पे, आंचलिक स्तर पे एक विशिष्ट सरसतापूर्ण चित्रकला शैली है जिसका विकास मुख्य रूप से मधुबनी, सहरसा, ठीक है, सीतामढ़ी के क्षेत्रों में देखा जाता है। क्योंकि मधुबनी इसका उत्पत्ति का केंद्र मधुबनी होने के कारण इसका नाम मधुबनी चित्रकला के नाम से भी आ, हम इसे जानते हैं, ठीक है। इसके निर्माण के पीछे मुख्य रूप से प्रेरक शक्ति आपको राम सीता का विवाह प्रसंग माना जाता है। कलाकारों ने इसी आध्यात्मिक प्रसंग को लौकिक स्तर पर कलात्मक रूप देने की कोशिश की है, ठीक है, जो विभिन्न चित्रों के माध्यम से हम लोग देखने की कोशिश करेंगे, ठीक है। आप इसको इस स्तर पर भी देख सकते हैं कलाकारों ने राम सीता विवाह को, आप देखिए जैसे मान लो कि यहाँ पे अगर देखें आध्यात्मिकता कैसे उन लोगों ने इस कला के अंदर मिलाने की कोशिश की है, ये भी कैसे कितना सरसतापूर्ण बन पाया है, कितना विशिष्ट और मौलिक हो पाया है ये कला भी। अगर यहाँ पे आपको लिखें हम आ, लौकिकता, लौकिकता, ठीक है, क्षेत्रीय तत्व, ठीक है, और यहाँ पर आपका लिखें हम पर्यावरण संरक्षण, विशेष ख्याल रखा गया है पर्यावरण का, पर्यावरण संरक्षण का इस पर्यावरण संरक्षण, ठीक है। अगर इस तीनों को हम मिला दें तो जिस कला का निर्माण हो रहा है उसका नाम है मधुबनी चित्रकला। मधुबनी चित्रकला। इन तीनों चीज़ों का संगम इस कला के अंदर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। अब आइए हम देखते हैं पर्यावरण संरक्षण। आप चित्रों के माध्यम से देख पाएंगे कैसे कलाकारों ने पर्या पर्यावरण संरक्षण की ओर संकेत किया है। प्रतीकात्मकता भी है, कैसे उन्होंने प्राकृतिक रंगों का इस्तेमाल किया है सेम के जरिए, और और जो उनके क्षेत्रीय स्तर पर जो चीज़ें उपलब्ध थी उससे ही उन्होंने रंग बनाने की कोशिश की है, प्राकृतिक रंगों का इस्तेमाल किया है, पर्यावरण संरक्षण का विशेष ख्याल इसके अंतर्गत रखा गया है, ठीक है। और आध्यात्मिकता और लौकिक तत्वों का गजब का समन्वय हुआ है इसके अंतर्गत, ठीक है। तो हम इस सूक्ष्म कला प्रदर्शन को इसके अंतर्गत देखेंगे। इसकी विशेषताओं को हम दो भागों में बांटकर अध्ययन कर सकते हैं मोटे तौर पे। मोटे तौर पर इसकी विशेषताओं को हम दो भागों में बांट कर अध्ययन करेंगे। एक देखेंगे इसके अंतर्गत आपका भित्ति चित्र है, ठीक है, और एक फर्श, फर्श पर इसका निर्माण किया जिसे फर्श चित्र कहते हैं, ठीक है। इसका निर्माण महिलाएं करती थी। और भित्ति चित्र के भी अंतर्गत दो तरह का चित्रों का निर्माण हुआ है। एक एक गोसाई घर की सजावट हुई है इसके अंतर्गत, गोसाई, वहाँ भी गोसाई घर की सजावट में कलाकारों ने आध्यात्मिकता को कैसे लौकिक रूप देने की कोशिश की है, ठीक है। और दूसरा है आपका कोहबर घर की सजावट, ठीक है। तो गोसाई घर की सजावट के अंतर्गत मुख्य रूप से उन लोगों ने धार्मिक प्रकृति के चित्र बनाए हैं। इसके अंतर्गत उन लोगों ने धार्मिक प्रकृति के चित्र बनाए हैं, ठीक है। जो चित्र है वो धार्मिक प्रकृति, जैसे कि सीताराम, शिव पार्वती, राधे कृष्ण, ऐसे चित्रों को बनाया गया है गोसाई घर की सजावट में, ठीक है। इससे मुख्य रूप से ये संदेश देने की कोशिश की गई है आ, कि कैसे हमें अपने जीवन में आध्यात्मिक तत्वों को, आध्यात्मिक संदेश को, या फिर जो आध्यात्मिक सौंदर्य है, जो आध्यात्मिक प्रदर्शन है, उसको अपने जीवन में उतार कैसे उतारना चाहिए, उससे एक, उससे हम लोगों को कैसे प्रेरित होना चाहिए, ठीक है, और अपने अपने चेतना के स्तर पर कैसे उन उनसे सीख लेकर के अपने जीवन को कलात्मक और सौंदर्यात्मक बनाना चाहिए, ठीक है। तो ये गोसाई घर की सजावट के अंतर्गत आप देख सकते हैं, ठीक है। इसको आप चित्र के माध्यम से भी देख सकते हैं कि कैसे वहाँ पे ये भी चित्र बनाए जाते थे उसके अंतर्गत। खैर हम आते हैं यहाँ पे, एक रामकृष्ण का भी चित्र, रामकृष्ण का चित्र इसमें दिया गया था, खैर आपको बाद में इसको दिखाएंगे दोस्तों। ये कोहबर घर की सजावट, इसमें भी आप देखेंगे कोहबर घर की सजावट में मुख्य रूप से गृहस्थ जीवन से संदर्भ, गृहस्थ जीवन से संबंध से संबंधित संदर्भ को उकेरने की कोशिश की गई है। जैसे कि इसमें खासकर इसमें प्रतीकात्मकता के जरिए, जैसे कि आप देखेंगे आ, केला के जरिए मांसलता का मांसलता को प्रदर्शित किया गया है। आप सिंह के जरिए शक्ति का प्रदर्शन किया गया है, ठीक है, शक्ति का प्रदर्शन हुआ, सिंह के का जो चित्र बनाया गया है। बांस के जरिए वंश वृद्धि का, ठीक है, जो कोहबर घर की सजावट होती है उसे बांस का जो चित्र बनाया गया है वो इस बात का संकेत करता है कि वो वंश वृद्धि का, ठीक है, वंश वृद्धि का। इसी तरह आप देखेंगे सूर्य का जो तेज का, तेज को निरूपित करता है मछली कामुकता का, मछली कामुकता को आप देख सकते हैं। ये मछली, मछली का चित्र आप देख सकते हैं जो कोहबर घर की सजावट में बनाया गया है, ठीक है। इसी तरह हम देखते हैं और कहीं ना कहीं केला केला के जरिए, सूर्य के जरिए या फिर बांस के जरिए कलाकारों ने कहीं ना कहीं अपने आप को पर्यावरण से भी जोड़ने की कोशिश की है, ठीक है, ताकि हमारे अंदर सरसता बनी रहे और और कला को और हम कहीं ना कहीं लौकिक स्तर पे अपने पर्यावरण से जुड़ाव महसूस करें, ठीक है। तो कैसे ये हम, कैसे हमारे जीवन में ये कला सरसता लाने की कोशिश कर रही है, ठीक है। अब हम देखेंगे इसके अंतर्गत फर्श चित्र, ठीक है, जो इसका निर्माण मुख्य रूप से महिलाएं करती थी। यह घर के आंगन या चौखट पर इसका निर्माण होता था, ठीक है। इसमें जो चित्र बनाए जाते थे वो ज्यामितीय आकार के चित्र होते थे और महिलाएं इन चित्रों का निर्माण घर के चौखट या आंगन में की है या फिर मंदिरों के फर्श पर, मंदिरों के फर्श पर ऐसे चित्र पाए गए हैं, ठीक है। ये चित्र ज्यामितीय आकार के बने हैं, ये चित्र ज्यामितीय आकार के हैं और इसमें जिन चित्रों की प्रधानता है इसमें इसमें मुख्य रूप से पांच तरह के चित्र बनाए गए हैं। एक तो देवी देवताओं के भी चित्र आपको देखने को मिलेंगे, देवी देवताओं के चित्र हैं। दूसरा मनुष्य एवं पशुओं के चित्र हैं, मनुष्य एवं पशुओं के चित्र हैं। और तीसरा जो है आपका वृक्ष, वृक्षों एवं फल फूल का भी चित्र है, ठीक है। तांत्रिक भी चित्र है, यहाँ पर तांत्रिक प्रकार के भी चित्र हैं। इस तरह के चित्र बनाने के इसके अंतर्गत इस तरह फर्श चित्र में इस तरह के चित्र बनाए गए हैं, ठीक है। तो मुख्य रूप से आप अभी जो आपने जो भित्ति चित्र देखा, जो फर्श चित्र देखा, उसमें देखा कि कैसे जब गोसाई घर की सजावट हो रही है तो उसमें आध्यात्मिकता का पुट है। जब कोहबर घर की सजावट हो रही है तो उसमें कैसे जीवन की वास्तविकताओं को विभिन्न कलाओं के जरिए दिखाने की कोशिश हुई है। जीवन की वास्तविकता इस संदर्भ में जैसे कि आप देख सकते हैं बांस के जरिए आप वो वंश वृद्धि का दिखाते हैं, मछली के जरिए कामुकता को, किला के जरिए आपको मांसलता को दिखाने की कोशिश है, ठीक है। सुगा के जरिए संदेश वाहक का, सुगा बना करके संदेश वाहक को, फिर कोहबर घर के जो अंदर है और भी बहुत तरह के पशु पक्षियों पक्षियों के भी चित्र बनाए जाते थे और उसके जो बाहर है रति और कामदेव के भी चित्र बनाए जाते थे, ठीक है। तो हमने देखा कि इसके अंतर्गत आध्यात्मिकता भी समाहित है, लोक कला भी है जो परंपरा का भी निर्वाह करता है, परंपरा के स्तर पे जो इनकी जो जो परंपरा से चली आ रही थी, जो जो तत्व था, जो संस्कृति थी, वो भी इसके अंतर्गत समाहित है। एक परंपरा भी देखने को मिल रहा है और दूसरा पर्यावरण संरक्षण भी, ठीक है। तो इसके अंतर्गत फिर देखते हैं जो रंगों का जो प्रयोग हुआ है वो प्राकृतिक रंगों का प्रयोग हुआ है, प्राकृतिक रंगों का प्रयोग हुआ है, ठीक है। जैसे कि प्राकृतिक रंगों के प्रयोग में आप देखेंगे कि हरा जो रंग है वो सेम से बनाया गया है और जो जो लाल रंग है वो पलाश से बनाया गया है, पलाश से बनाया गया है। और जो महिलाएं आपका फर्श चित्र बना रही हैं वो कूटे हुए चावल में रंग, कूटे हुए चावल में रंग और पानी को डाल करके हाथ की सहायता से या फिर बांस की कुर्सी की सहायता से वहाँ चित्र बनाए जा रहे हैं फर्श चित्र में। अब देखते हैं इसकी प्रासंगिकता। आज भी आप देख सकते हैं ये कला को, एक तो कला ये काफ़ी सरसतापूर्ण है, ठीक है, सरसतापूर्ण है। इसमें पर्यावरण संरक्षण का विशेष ख्याल रखा गया है, पर्यावरण संरक्षण का। और मैं आपको एक बात कहना चाहूँगा जो बहुत ही दिलचस्प है। एक वैकुवाद नामक फ्रांसीसी कलाकार कलाविद थे, वो जब इस प्रदेश की यात्रा करते हैं तो इसे आकर्षित हुए बिना वो नहीं रह पाए और द आर्ट ऑफ मिथिला के नाम से उन्होंने एक पूरी किताब लिखी इस चित्रकला पे, और उन्हें इतना खिंचाव पैदा हुआ कि उन्होंने पूरी किताब लिख डाली, ठीक है, वैकुवाद। तो आप इसको डाल सकते हैं। एक फ्रांसीसी कलाविद थे जिन्होंने द आर्ट ऑफ मिथिला के नाम से एक किताब लिखी। और आप यहाँ भी देख सकते हैं कैसे एक मानसिकता आज के युग में मेक इन इंडिया में जो क्लीन इंडिया चल रहा है, तो आप गंगा किनारे या फिर जो सार्वजनिक स्थलों पे या फिर सड़क के दोनों किनारों ओर ये मिथिला पेंटिंग बनाया जा रहा है। इससे एक न केवल एक प्रजा प्रकृति के प्रति सौंदर्य, उसका सम्मान विकसित करने के लिए, श्रद्धा का भाव उत्पन्न करने के लिए तथा स्वच्छता के भी भाव को, स्वच्छता और सरसता के भी भाव को विकसित करने के लिए इस कला को तवज्जो दिया जा रहा है, ठीक है। और इस कला को हम एक पर्यटन पर्यटन कॉरिडोर के रूप में भी विकसित कर सकते हैं, पर्यटन कॉरिडोर के रूप में भी विकसित कर सकते हैं। तो इस कला को आज के संदर्भ में, आधुनिक जीवन, आधुनिक संदर्भ में इसको आ, विकसित किए जाने की ज़रूरत है। कह सकते हैं निष्कर्ष के तौर पे कि इस कला को आधुनिक तत्वों से जोड़ करके विकसित किए जाने की ज़रूरत है, ताकि आय के स्तर पर, रोजगार के स्तर पे, ताकि लोगों को रोजगार भी मिल सके और उन्हें आय की उपलब्धि हो सके, ठीक है। तो इस पर अधिक से अधिक आधुनिक संदर्भ में ध्यान दिए जाने की ज़रूरत है, ठीक है। तो हमने देखा कि कैसे ये जो प्रासंगिकता को भी आप इस संदर्भ में देख सकते हैं और ये भी आप दिखा सकते हैं कि कैसे इस लौकिकता और आध्यात्मिकता, लौकिक आध्यात्मिकता और प्लस लौकिकता का सूक्ष्म समन्वय इसके अंतर्गत देखने को मिलता है, ठीक है। जीवन की वास्तविक घटनाएं, जीवन की वास्तविक घटनाओं का मार्मिक चित्रण देखने को मिलता है इस कला के अंतर्गत। जीवन की वास्तविक घटनाओं का मार्मिक चित्रण, ठीक है। और आज के संदर्भ में पर्यटन कॉरिडोर के रूप में इसको आय के रूप में भी, आय और रोजगार से भी देखकर, आय और रोजगार से भी जोड़कर इसको देखा जा सकता है। आधुनिक संदर्भ में इस कला को विकसित करने की ज़रूरत है। इसके अंतर्गत पर्यावरण संरक्षण का भी ध्यान है, ठीक है। तो ये इसकी प्रासंगिकता के अंतर्गत हम लोग दिखा सकते हैं, ठीक है। मूल रूप से हम लोगों ने देखा इसकी विशेषताओं में भित्ति चित्र के स्तर पे, जहाँ पे गोसाई घर की सजावट जो हो रही है, कोहबर घर की सजावट है, और फर्श चित्र में जो महिलाएं पांच तरह का चित्र बना रही हैं, जो क्षेत्रीय स्तर पर चावल के कूटे, चावल के कूट करके उसमें पानी और रंगों का प्रयोग करके चित्रों का बना, चित्र बना रही हैं। तो इसने को आपने देखा, ये है आपके सामने मधुबनी चित्रकला, और आप इसको हमारे, इसको एक नज़र देखिए आप और देखने की कोशिश कीजिए। पर्यावरण का सम्मान, पर्यावरण का सम्मान देखने की कोशिश कीजिए, श्रद्धा का भाव देखिए इसके प्रति, जो हम क्या आज कितना प्रासंगिक है इस क्लाइमेट चेंज के दौर में, क्लाइमेट चेंज के दौर में से देखिए। और जो डाइवर्सिटी हरासमेंट हो रहा है, विविधता का जो हरास हो रहा है, उसको देखिए, उससे जोड़ करके आप देख सकते हैं, ठीक है। सरसता के स्तर पर देखिए, आपके अंदर एक सरसता, भावनात्मकता पैदा करेगा, ठीक है। मछली को देख सकते हैं, प्रकृति से जुड़ाव कैसे पैदा करेगा ये, प्रकृति से जुड़ाव तो कह सकते हैं निष्कर्ष के तौर पर जो मधुबनी चित्रकला शैली है ये महज एक चित्रकला शैली नहीं है, बल्कि ये क्षेत्र विशेष की एक पूरी संस्कृति है, एक पूरा सोच है, एक पूरी परंपरा है, एक पूरा आध्यात्मिकता है। आप इसके अंतर्गत देख सकते हैं। ठीक है, चित्रों के माध्यम से भी दोस्तों बहुत कुछ लिखा जा सकता है। और कला तो महज इमेज की चीज़ है। आपके पास ऑब्जर्वेशन और इमेज को देख रहे हैं तो आप लिख सकते हैं। तो इसको रटने, ये रटने की चीज़ ही नहीं है। आप इमेज को देखिए और आप लोग अपने भावनात्मक स्तर पर, चेतना के स्तर पर आप खुद ही समझने की कोशिश कीजिए, कनेक्ट खुद ही उसको कनेक्ट कीजिए कि कलाकार क्या सोचते थे, ऐसे चित्रों के निर्माण के पीछे उनका क्या उद्देश्य था। ठीक है, आप इस चित्रकला को देखिए, ये चित्रकला क्या कुछ अपने आप में बहुत कुछ प्रतिबिंबित कर रही है। चारों यहाँ पे देखिए जो पेड़ पौधे के चित्र बनाए गए हैं और ये दाम्पत्य जीवन देखिए, इसमें एक अनुशासन देखिए इस चित्रकला के अंदर। और ये पेड़ की डाल पर बैठे हुए इस तोता को देखिए, जहाँ किस हद तक की सरलता है, सहजता है और पक्षियों के अंदर स्वच्छंदता है। इससे कलाकारों की मानसिकता को पकड़ने की कोशिश कीजिए। जो कला की हमने विशेषताएं आपको बताई है, क्या? धार्मिकता, आध्यात्मिकता, भावनात्मकता, प्रतीकात्मकता। प्रतीकात्मकता इस बहुत कुछ संदेश दे रहा है। आप देखिए ये चित्र, इन चित्रों को देखिए और समझने की कोशिश कीजिए। तो इस तरह हम लोगों ने दोस्तों देखा मधुबनी चित्रकला पेंटिंग को इमेज के फॉर्म में देखा, हमने ऑडियो में आपने मुझको देखा। और आप चाहते हैं कि इसको, इसका प्रश्नोत्तर रूप में आपके सामने उपलब्ध हो तो फिर आप मेरे पीडीएफ को आप परचेज कर सकते हैं, वहाँ से लिंक उपलब्ध है, आप वहाँ से लेकर के आप इसको प्रश्न उत्तर के रूप में, फिर हम अगली कड़ी में प्रश्न एक बार फिर प्रश्न, प्रश्न के साथ हाजिर होंगे दोस्तों। जय हिंद।